हेलो बच्चों, कैसे हो? मैं हूं अर्जुन, आपका मैथमेटिक्स मेंटर। बहुत दिनों से आप लोगों की डिमांड थी कि सर ये प्लस माइनस वाला हमें समझ में नहीं आता है, कहां पे एडिशन करना है, कहां पे सब्ट्रैक्शन करना है, माइनस साइन कहां पे लगेगा, प्लस साइन कहां पे लगेगा, तो ये माइनस प्लस वाला थोड़ा सा समझा दो। तो आपकी डिमांड थी इसलिए मैं आपके लिए वीडियो लेके आ रहा हूं। आज हम प्लस माइनस वाला सारा खेल यहीं पे खत्म करने वाले हैं, तो ध्यान से सुनना है लास्ट तक। मैं अलग अलग एग्जांपल्स लूंगा और उससे एक्सप्लेन करूंगा कि ये प्लस कहां पे करना है, माइनस कहां पे करना है, एडिशन सब्ट्रैक्शन साइन कौन सा कहां पे आएगा, सब कुछ आज के वीडियो में होने वाला है। बस मैं आपको कुछ रूल्स बताऊंगा, वो रूल्स आपको ध्यान से सुनने हैं, उसको लिख के रखना है और उसके बाद कुछ क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने हैं। करेंगे ना? चलो तो स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले यार इसमें मैंने कुछ टाइप्स बनाए हैं, जैसे कि अगर क्वेश्चन होगा एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला तो उसके लिए क्या रूल है। क्वेश्चन किसका होगा? एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला। ठीक है, मैं आपको एक एक रूल अच्छे से समझा दूंगा, सो don't worry. Question अगर एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला है तो फिर आपको कुछ रूल्स याद रखने बेटा। यहाँ पे देखो, सबसे पहला यहाँ पे रूल क्या होगा, एडिशन सब्ट्रैक्शन वाले क्वेश्चन में आपको एक रूल याद रखना है बेटा कि सेम साइन अगर होगा, यहां पे सेम साइन अगर होगा तो आपको क्या करना है, ऐड करना है। सेम साइन है तो ऐड करना है और उसके बाद आपको यहां पे सेम साइन ही देना है लास्ट में। ये मैं समझा दूंगा, विथ एग्जांपल समझाऊंगा। अभी हो सकता है जब मैं रूल लिख रहा हूं आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा, सर ये क्या लिख के दे रहे, हमें तो अभी तक किसी ने ऐसा पढ़ाया नहीं, same sign add same sign. ये मेरे रूल है बेटा, ये किसी बुक में नहीं मिलेंगे आपको। तो आपको मैं एग्जाम्पल से समझा दूंगा कि मैं क्यों लिख रहा हूं ऐसा और ये कैसे यूज होने वाला है क्वेश्चन सॉल्विंग में। ठीक है, तो सेम साइन होगा तो ऐड करना है और फिर सेम साइन देना है। Then उसके बाद यहां पे मैं लिख रहा हूं बेटा डिफरेंट साइन। यहां पे मैं लिख रहा हूं अगर डिफरेंट साइन होगा, डिफरेंट साइन दोनों नंबर जो है आपके पास उनका अगर डिफरेंट साइन होगा तो आपको सीधा सीधा क्या करना है बेटा, सब्ट्रैक्ट करना है और लास्ट में साइन किसका देना है, ग्रेटर नंबर का साइन देना है, है ना। ग्रेटर साइन बोल सकते हैं आप, ग्रेटर नंबर का साइन है एक्चुअली, वो ग्रेटर साइन में बोल रहा हूं यहाँ पे। ठीक है, आप समझ लो, ये रूल आपको कोई एग्जाम में नहीं पूछने वाला, आपको बस क्वेश्चन सॉल्व करते आने चाहिए। तो ग्रेटर नंबर का साइन आपको देना है। अब आते हैं बेटा एग्जाम्पल्स पे। ठीक है, देखो मैं क्या बोल रहा था, एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला टाइप। अब आपको कैसे समझ में आएगा कि सर ये क्वेश्चन एडिशन सब्ट्रैक्शन का है या मल्टीप्लीकेशन डिवीजन का है, एग्जाम्पल से समझाता हूं। देखो सबसे पहले यार यहां पे मैं एक एग्जांपल लेता हूं, जैसे कि मेरे पास है एग्जांपल, अपना बोर्ड छोटा हो गया अभी यहाँ पे, है ना, खत्म हो रहा है बोर्ड। <laughs> चलो एग्जांपल मैं लेता हूं बेटा यहाँ पे -2 + 3, -2 + 3 is equal to what. अब देखो इस क्वेश्चन में आपको कहीं पे भी यहां पे मल्टीप्लीकेशन डिवीजन दिख रहा है क्या? नहीं सर, ये माइनस है ये प्लस है, समझ जाओ फिर ये क्वेश्चन एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला है। आया समझ में? यहां पे कहीं पे भी मल्टीप्लीकेशन डिवीजन नहीं है तो ये क्वेश्चन एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला है। अब अगर टाइप आपको समझ में आया तो उसके बाद रूल्स पे आ जाओ। अब रूल के अकॉर्डिंग सेम साइन है क्या? नहीं सर, दोनों नंबर के तो अलग अलग साइन है, तो मतलब यहां पे आएंगे आप सेकंड पे, डिफरेंट साइन है। अगर डिफरेंट साइन है तो मैंने क्या बोला था, आपको क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। समझ में आया? डिफरेंट साइन जैसे आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, आपको करना है सब्ट्रैक्ट। और सब्ट्रैक्ट करते टाइम पे हमेशा याद रखो हमें बड़ा नंबर माइनस छोटा नंबर ही करना है। तो यहाँ पे बड़ा नंबर 3 है, 3 में से 2 अगर हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर क्या आएगा, 1 आएगा। साइन क्या आएगा वो तो बाद में देखेंगे ना, यहां पे लिखा है ना मैंने साइन क्या आएगा। हमने यहां पे डिफरेंट साइन देखा, उससे सब्ट्रैक्ट कर दिया। सब्ट्रैक्ट करते टाइम पे हमेशा बड़ा नंबर माइनस छोटा नंबर ही करना है, तो यहाँ पे 3 माइनस 2 ही करेंगे। और उसके बाद क्या बोला, ग्रेटर नंबर का साइन, तो ग्रेटर नंबर तो यहाँ पे 3 है सर, उसका साइन प्लस है, तो आंसर क्या आएगा, +1 आएगा। प्लस नहीं लिखा तो भी चलता है, ठीक है, यहाँ पे +1 लिखो या मत लिखो, वो नहीं लिखा तो भी प्लस ही कंसिडर किया जाता है। तो ये पहला एग्जाम्पल सबको क्लियर है, फटाफट लिख दो यार कमेंट बॉक्स में कि ये पहला एग्जाम्पल क्लियर है। फिर हम आगे बढ़ते हैं और अलग अलग एग्जाम्पल से इसको आज पूरा कंप्लीट ही कर देते हैं, ठीक है। अब सेकंड एग्जाम्पल देखो, सेकंड एग्जाम्पल यहां पे लेते बेटा, जैसे कि -6 + 5, ठीक है। देखो फिर से एक बार, सबसे पहले यहाँ पे एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला क्वेश्चन है, समझ में आया? हाँ सर, कहीं पे भी मल्टीप्लिकेशन डिवीजन नहीं है। उसके बाद आते हैं फिर रूल्स पे, डिफरेंट साइन दिख रहा है सर, डिफरेंट साइन है तो क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। सब्ट्रैक्ट करते टाइम पे बड़ा नंबर माइनस छोटा ही करना है, तो 6 में से ही 5 सब्ट्रैक्ट करना है आपको, तो 6 माइनस 5 आंसर क्या आता है, 1 आता है। आप बोलेंगे सर ये तो गलत किया आपने, नहीं अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, मैंने यहाँ पे बस आंसर फाइंड आउट करके रखा है, वो फाइनल नहीं है। 1 तो आया मेरा, बट डिफरेंट साइन सब्ट्रैक्ट तो कर दिया, साइन कौन सा देना है, ग्रेटर नंबर का साइन, तो ग्रेटर नंबर का साइन क्या है बेटा, यहाँ पे माइनस है, तो आंसर इसका -1 आना चाहिए, ये करेक्ट है। आया समझ में? ऐसे ही आता है ना, आप करके देखो, 5 माइनस 6 का आंसर -1 ही आता है। पर रूल्स कैसे लग रहे, डिफरेंट साइन है, सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट किया आंसर 1 आया। बट सर वो तो नेगेटिव आता है, तो उसके लिए रूल बताया ना मैंने, ग्रेटर नंबर का साइन लगाते हैं, तो यहाँ पे ग्रेटर नंबर का साइन हमने लगा दिया और हमारा फाइनल आंसर आ गया -1, ठीक है। अब देखो छोटे छोटे नंबर्स लेके मैं आपको समझा रहा हूं ताकि इजी लगे, आप बड़े नंबर्स लेके भी कर सकते हैं, रूल तो सेम ही रहेंगे यार, रूल थोड़ी ना चेंज होने वाले। और ये रूल आप किसी भी एडिशन सब्ट्रैक्शन वाले क्वेश्चन में लगा सकते हैं, कहीं पे भी ये फेल नहीं होने वाला, ठीक है। तो देखो एडिशन सब्ट्रैक्शन के दो एग्जांपल्स मैंने यहाँ पे बता दिए, अभी और एग्जांपल्स करेंगे यार, अलग अलग एग्जांपल्स देखते हैं ना। ये तो अभी सेकंड रूल कवर हो गया, फर्स्ट रूल अभी हमारा बाकी है, तो फर्स्ट रूल पे भी जाएंगे। देखो -4 माइनस 5, सबसे पहले तो यार यहाँ पे साइन मुझे सेम दिख रहे हैं सर, सेम साइन है तो यहाँ पे जाएंगे, है ना, एडिशन सब्ट्रैक्शन है ऑब्वियसली, सेम साइन है तो ऐड करने के लिए बोला था सर आपने, ठीक है, हम 4 + 5 लिख देंगे 9। ओके सर, तो ये आंसर करेक्ट है क्या? नहीं, अभी और बाकी है ना रूल। सेम साइन है तो ऐड करना बोला था आपने, ऐड कर दिया, और सेम साइन जो है माइनस माइनस है तो माइनस ही दे दो इसको, ठीक है, सेम साइन है ऐड करो, और लास्ट में फाइनल आंसर को साइन भी सेम ही देना है जो है, ठीक है। तो देखो -4 और -5 का आंसर क्या आना चाहिए, -9 आ गया हमारा। चौथा क्वेश्चन देखते हैं यार, -7 नहीं, -7 नहीं, 7 + 3। अब इसको +7 करके देखते हैं, बट ये मीनिंगलेस हो जाएगा, मतलब मीनिंगलेस तो नहीं है बट ऐसा जनरली हम नहीं लिखते हैं। तो यहाँ पे कुछ साइन नहीं, मतलब प्लस ही होता है। तो यहाँ पे भी साइन कैसे बेटा, सेम साइन है, प्लस प्लस, तो क्या करेंगे, सेम साइन है तो ऐड करने के लिए बोला था सर आपने, और सेम साइन देना है तो प्लस प्लस, तो प्लस दे, यहाँ पे लिखो और मत लिखो कुछ फर्क नहीं पड़ता है। तो 7 + 3 क्या आएगा, 10 आएगा। यहां तक क्लियर है बेटा? देखो यहाँ पे डिफरेंट साइन वाले दो अलग अलग केस हमने देखे, सेम साइन वाले दो अलग अलग केस हमने देखे। इसके अलावा भी कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे बन सकते हैं जो आपके लिए कंफ्यूजन क्रिएट करेंगे, तो वो भी मैं यहाँ पे कवर करता हूं। तो देखो क्वेश्चन नंबर 5, ठीक है, मैं यहाँ पे थोड़ा सा पार्टीशन डालता हूं और इधर करते हैं क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन नंबर 5, एग्जाम्पल 5। तो यहाँ पे लेते बेटा हम -3 + -2, है ना। अब देखो यार यहां पे ध्यान से सुनो बेटा, करना क्या है। सबसे पहले ये जब साइन साथ में आते हैं ना, दो साइन अगर साथ में आते हैं, उनके बीच में कोई नंबर अगर नहीं है, तो समझ जाओ ये जो है ना ये मल्टीप्लीकेशन में आता है, है ना। ये दो साइंस कैसे बेटा, मल्टीप्लीकेशन में है, ठीक है। तो प्लस और माइनस मल्टीप्लीकेशन में क्या होता है बेटा, माइनस होता है। प्लस और माइनस मल्टीप्लाई अगर करेंगे तो क्या होता है, माइनस होता है। वो इसके बाद हम देखने ही वाले हैं, बट फिर भी यहाँ पे एक एग्जांपल बता के रखता हूं। अगर यहाँ पे नहीं समझ में आया तो ऐसा एडिशन सब्ट्रैक्शन जैसे हमने किया है वैसे हम मल्टीप्लीकेशन डिवीजन वाला भी करने वाले हैं, तो वहां पे आपको ये वाला टाइप क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एडिशन और सब्ट्रैक्शन ये दोनों सेम साथ में आ रहे हैं, मतलब ये मल्टीप्लीकेशन में है, तो ये हो जाएगा प्लस इंटू माइनस माइनस, ठीक है, ये मल्टीप्लीकेशन में इसलिए माइनस, तो ये होगा -2। अब ये प्लस वाला साइन चला गया, अब तो ये सेम यहां पे आ गया है ना, सेम साइन ऐड करेंगे और सेम साइन दे देंगे तो हो गया हमारा आंसर। आया समझ में? फिर से एक बार समझा दूं यार, आपको यहां पे कहीं पे भी मल्टीप्लीकेशन डिवीजन नहीं दिख रहा है तो सबसे पहले आप उसको टाइप देंगे एडिशन सब्ट्रैक्शन वाला। रूल नंबर 1 क्या बोल रहा था, same sign add same sign, then उसके बाद different sign subtract greater number का साइन। तो इससे हमने 4-5 एग्जांपल्स यहाँ पे सॉल्व कर लिए। अब अलग अलग एग्जांपल्स लेके देख सकते हैं बेटा, और यही रूल्स वहां पे लगाओ, आपके आंसर्स करेक्ट ही आएंगे, ठीक है।
चलो अब जाते हैं बेटा मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन पे, बट इसके पहले आपको अगर लिख के लेना है तो फटाफट इसको कॉपी कर लो। और आते हैं अब मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन पे, आते हैं मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन पे। तो देखो मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन में आपको करना क्या है। अगर क्वेश्चन मल्टीप्लीकेशन डिवीजन वाला है तो वहां पे साइन के साथ कैसे डील करें। मल्टीप्लीकेशन डिवीजन है तो रूल क्या बोलता है, रूल नंबर 1, सेम साइन है, सेम साइन है। अब देखो सेम साइन है, वहां पे अभी मल्टीप्लीकेशन है कि डिवीजन है, तो जो भी है वह कर लो। मतलब मल्टीप्लीकेशन है तो मल्टीप्लाई कर लो, डिवीजन है तो डिवीजन कर लो। मतलब पता नहीं वहां पे क्या साइन दिया है, तो जो भी है वो कर लो, पहले ऑपरेशन कर लो, परफॉर्म, साइन का टेंशन मत लो। मल्टीप्लीकेशन है तो मल्टीप्लीकेशन करो, डिवीजन तो डिवीजन करो, बट सेम साइन है ना, तो लास्ट में आपको यहाँ पे प्लस ही लेना है हमेशा। क्या लेना है, प्लस ही लेना है। Then rule number 2 क्या बोल रहा है बेटा, अगर डिफरेंट साइन है, अगर डिफरेंट साइन है, डिफरेंट साइन है तो आपको फिर से एक बार वही मल्टीप्लीकेशन है तो मल्टीप्लीकेशन कर लो। मतलब मल्टीप्लीकेशन डिवीजन में साइन के बारे में पहले सोचना ही नहीं आपको, पहले कर लो जो भी है नंबर, साइन छोड़ दो, वो नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन है तो मल्टीप्लीकेशन करो, डिवीजन है तो डिवीजन कर लो, साइन का हम बाद में देखेंगे, लास्ट में देखेंगे। तो डिफरेंट साइन है, मल्टीप्लीकेशन है, डिवीजन वो हमने कर लिया, तो लास्ट में आपको यहाँ पे डिफरेंट साइन के लिए हमेशा नेगेटिव साइन ही देना है, बस यही रूल्स है। आया समझ में? सेम साइन है तो प्लस साइन दे दो फाइनल आंसर में, और डिफरेंट साइन है तो माइनस साइन दे दो फाइनल आंसर में। एग्जाम्पल लो सर, एग्जाम्पल, उससे क्लियर हो जाता है। तो चलो एग्जाम्पल लेते हैं। देखो एग्जाम्पल नंबर 1, एग्जाम्पल नंबर 1 है, एकदम सिंपल सिंपल एग्जाम्पल है। -3 इंटू -4। सबसे पहले मल्टीप्लीकेशन तो दिख रहा है सर, है ना, तो सेम साइन भी है, तो मैंने क्या बोला था, सेम साइन है तो मल्टीप्लीकेशन है तो मल्टीप्लीकेशन कर लो। 3 इंटू 4 क्या होता है बेटा, 12 होता है, बराबर है। अब साइन के बारे में सोचते, दोनों सेम साइन है ना, तो फाइनल आंसर में क्या लगाना है, प्लस। प्लस नहीं लगाए तो भी चलता है, तो आंसर क्या आएगा, +12, और ये करेक्ट है, राइट। दूसरा एग्जाम्पल सर, दूसरा एग्जाम्पल इसी का थोड़ा सा अलग फॉर्मेट, ठीक है। चलो अब देखो यहां पे लेते हैं बेटा -5 इंटू +3, डिफरेंट साइन है सर, पहले मल्टीप्लाई कर ले बेटा, don't worry, tension मत ले तू। ये 5 इंटू 3 15 है, डिफरेंट साइन है तो नेगेटिव साइन देना है, खत्म, ठीक है। आ रहा है समझ में? डिफरेंट साइन, ये तो सिंपल हो गया अभी, है ना। मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन में आपका बस सेम साइन है तो प्लस देना है फाइनल आंसर में, और डिफरेंट साइन है तो आपको माइनस देना है, खत्म।
अब यहां पे तीसरा एग्जाम्पल मैं आपको डिवीजन वाला ले लूं, एक डिवीजन वाला -6/3, पहले डिवीजन कर ले, 3 2 ज़ा 6, डिफरेंट साइन है ना, तो लास्ट में आपको यहाँ पे फाइनल आंसर को माइनस साइन देना है, ठीक है। और 10/-2 है सर, तो साइन नीचे है ऊपर है, यहाँ पे बीच में कुछ फर्क नहीं पड़ता। ये देखो ये, हाँ यहाँ पे भी यार कुछ लोगों को कंफ्यूजन होता है। <laughs> आप बोलेंगे सर ये 10/2 और -10/2, सर ये अलग है। नहीं बेटा ये सेम ही होता है, ये माइनस साइन है ना, ये हम यहाँ पे सेंटर में भी लगा सकते हैं, यहाँ पे भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद ये वाला कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए अभी। तो देखो 10/-2 है, तो 10/-2 है तो पहले डिवीजन कर लो ना, डिवीजन करेंगे तो आंसर क्या आएगा बेटा, डिवीजन करेंगे तो आंसर 5 आएगा, और ये डिफरेंट साइन है ना, ये प्लस है माइनस है, तो फाइनल आंसर में माइनस आएगा। आ रहा है समझ में? सिंपल लग रहा है कि नहीं? कॉन्फिडेंस आ रहा है? फटाफट लिखो यार कमेंट बॉक्स में कि यस सर समझ में आ रहा है। अगर आ रहा है तो बताओ, नहीं आ रहा है तो कुछ मत बताओ, शांत बैठो फिर, ठीक है। और वीडियो को बार बार देखो, जब तक समझ में नहीं आता है तब तक देखते रहो, ठीक है। तो देखो मल्टीप्लीकेशन के मैंने यहाँ पे दो एग्जांपल्स बताए, जहाँ पे सेम साइन था तो फाइनल आंसर में प्लस प्लस लगाया, डिफरेंट साइन है तो यहाँ पे हमने माइनस लगाया। यहाँ पे भी देखो अब डिवीजन में एक सेम साइन वाला करते हो तो ईजी हो जाएगा यार। जैसे कि मेरे पास है 15/3, सेम साइन है ना, डिवीजन है, फाइनली सेम साइन होगा मल्टीप्लिकेशन डिवीजन में तो फाइनल आंसर में प्लस ही आता है, तो 3 5 15, खत्म खत्म, क्या ही था, इसके अलावा इसमें कुछ है ही नहीं। तो बस आपको क्या करना है बेटा, सबसे पहले एडिशन सब्ट्रैक्शन कैसे आइडेंटिफाई करना है, इसमें कोई मल्टीप्लिकेशन डिवीजन नहीं दिखेगा आपको। उसके बाद दो रूल्स लगाने, सेम साइन होगा तो सीधा सीधा एडिशन कर दो, सीधा सीधा एडिशन कर दो। उसके बाद आपको क्या करना है, वही साइन देना है, जो है वही, प्लस है, दोनों प्लस है तो प्लस लगा दो, दोनों माइनस है तो माइनस लगा दो। सेकंड रूल क्या बोल रहा है, अगर साइन डिफरेंट है तो आपको सब्ट्रैक्ट करना है, और सब्ट्रैक्शन करते टाइम पे हमेशा बड़े नंबर में से छोटा नंबर ही सब्ट्रैक्ट कर लेना है, और फिर साइन देना है बड़े नंबर का लास्ट में, ठीक है। तो ऐसे ये दो रूल्स यूज करके आप एडिशन सब्ट्रैक्शन का कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं और साइन में कभी भी गड़बड़ नहीं होगा, ठीक है। Then उसके बाद आपको मल्टीप्लीकेशन डिवीजन में क्या करना है, सेम साइन होगा तो लास्ट में फाइनल आंसर में प्लस लगा दो, और अगर डिफरेंट साइन है तो माइनस लगा दो, that's it, इतना ही है, बहुत सिंपल है। आपने इसको डिफिकल्ट कर दिया था, अब देखो ये सिंपल हो गया। इन चारों रूल्स को अगर आप फॉलो करेंगे, एडिशन सब्ट्रैक्शन के दो रूल्स और मल्टीप्लीकेशन डिवीजन के दो रूल्स, तो ये चार रूल्स आप यूज करके कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, साइन में गड़बड़ नहीं होगा। तो I hope आप सब लोग ये रूल्स अच्छे से लिख के रखेंगे और इसके ऊपर अलग अलग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, और कॉन्फिडेंस आने के बाद कमेंट बॉक्स में लिखेंगे यस सर, साइन वाले कंसेप्ट अभी क्लियर हो गए। तो यहां पे रुकते बेटा, फिर मिलेंगे ऐसे ही नए नए वीडियो में। सो तब तक के लिए बाबा, take care and have a nice day.